हलो गाईज वेलकम टू बरियातु वाला बलाग तो गाईज आस फाइनली वो दिन आहीं गया जिसका मुझे करिव करिव छे मैनत से इंतिजार था तो क्या है कि कल रात को मेरा अचानक से फोन पे मैसेज आया कि आपका ड्राइबिक लैसेंस जो है बनके रेडी हो गया है अब पनेकर करना ट्रत पाइस पास लगए तो चलो सीथे चलते हैं और या निकल अब हम इस सिद्वा करना है कि यहांसे आटी आप जाना है और आट पहुंच चुके हैं और यहां पर हमें तीन तल्ला में जाना है और वहां पर रूम नंबर 416 में बोला गया है कि अपना जो आटी यो का जो रिजिस्टेशन नंबर जो है गोबला वहां पर दे कर और उसके बाद आपको वहां पर जमा करना है उसके बाद आपको वहां से जा रहे हैं तो कह दो ना हमें आच तो दे दो ना एक बात तो छेड़ो ना जो जबात में खोले ना जा रहे हैं तो गाईस पूरा पंदरा मिनट चाहां पर कोई भी नहीं आया है और यहां पर आधा जादा लोग गया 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 तो गाईस पूरा आधा गन टाइंप पिजार करने के बात खिर अभी बोल रहा है कि कांटर नंबर 416 यानि की चारतला में जाओ अब वहां जा रह है के लिए तरह यहां से काम वाम हो गिया है फिर से गॉंटर नंबर 416 में भेजा था और वहां पर बोला कि आपको लाइसिंस को प्रिंट का मतलब की काड में देने के लिए 59 रुपीज का फिर से अउनलाइन चालान लगेगा तो ऑनलाइन चालान हम इसको फिर से भर दिये 59 रूपीज का अब यहाँ पर बोला कि आपको कल फिर से इसी टाइम आके अपना लाइसेंस प्रिंट करके जो रहता है कार्ड में वह आपको मिल जाएगा तो कल हमको फिर से आना पड़े गए हैं उसके बाद हमको यहाँ से लाइसेंस दे देगा उसके बाद हमको यहाँ पर आने का चक्कर खत्म हो जागा मतलब कि आप उले कि कम से कम तो 5-6 बारे यहां पर आएं तब जाकि मेरा काम पूरा हुआ है तो यहां पर जो मेरा पूरा पैसा लगा है और सुरू से लेके अभी तक हो मेरा लगभग एक हजार के लगभग लगा है अगर आप यहाँ पर डिरेक्ट आटी ओफिस का पुछ चक्र काट के करते हैं तो पूरा एक हजार के लगभग में आपका टूबलर का लाइसेंस बन जाएगा नहीं तो फिर अगर आप ब्रोकर के हाथ से बनवाते हैं तो वह फिर आपको साल के हाथ है में चार-पांच जज़र रुपया देके अपना लाइसेंस भी असानी से बनवा सकते हैं